वर्ल्ड कप 2023 का बांग्लादेश और श्रीलंका के बीच में जो मैच होगा वो 6 नवंबर को दोपहर में दो बजे से arun Jaitley stadium Delhi में ये मैच होने वाला है। और अगर सबसे पहले दिल्ली के यहाँ के मौसम की बात करें तो मौसम लगभग ठीक ठाक रहने वाली है, बारिश वगैरह होने के कोई भी चांसेस नहीं रहेंगे। टेम्परेचर भी लगभग यहाँ पर आपको ठीक ठाक नजर आने वाला है, 27 डिग्री के आसपास, 28 डिग्री के आसपास दिन का टेम्परेचर। साथ ही साथ जैसे शाम ढलेगी टेम्परेचर थोड़ा सा डाउन होगा, तो पिच पर ओस आने के काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर चांसेस देखने को मिलेंगे। ओवरऑल 19 जो मैच अब तक खेले गए हैं उसमें टोटल अट्ठावन परसेंट टीमों ने फर्स्ट बैटिंग करके मैच विन किया, जबकि बत्तीस परसेंट टीमों ने जिसने बाद में बल्लेबाजी करी उसने मैच यहाँ पर विन किए हैं। फर्स्ट बैटिंग यहाँ पर थोड़ा सा अच्छा माना जाएगा, लेकिन टेम्परेचर काफ़ी डाउन और साथ में ओस आने के काफ़ी ज़्यादा पिच पर चांस रहेंगे रात को, तो चेस करना भी यहाँ पर आसान हो सकता है। वैसे फास्ट बॉलिंग के लिए पिच काफ़ी बेहतर नज़र आती है और पिछले दस मैचों में टोटल छप्पन विकेट यहाँ पर स्पिनर्स ने लिए हैं, तिरासी विकेट फास्ट बॉलर ने लिए, जो कि इकसठ परसेंट बनता है और उनतालीस परसेंट यहाँ पर बनता है। ओवरऑल टीम यहाँ पर टॉस जीत करके सीधे बॉलिंग करने ही जाएगी, लेकिन फर्स्ट इनिंग में बैटिंग अच्छी होगी तो लगभग तीन सौ के आसपास का स्कोर आपको देखने को यहाँ पर मिल सकता है। श्रीलंका ने वैसे भी यहाँ पर चेस करते हुए तीन सौ प्लस का स्कोर साउथ अफ्रीका के अगेंस्ट किया था। ओवरऑल फर्स्ट इनिंग के एवरेज स्कोर की बात करें दो सौ बत्तीस रन, जबकि सेकेंड इनिंग का एवरेज स्कोर एक सौ छिहत्तर रनों का पिछले दस मैच में यहाँ पर नजर आता है, जबकि चार सौ अट्ठाईस इस ग्राउंड का हाईएस्ट स्कोर जो कि इसी वर्ल्ड कप में श्रीलंका के ही खिलाफ साउथ अफ्रीका ने बनाए थे, और नब्बे रन इस ग्राउंड का टोटल लोएस्ट स्कोर है। उसके अलावा दो सौ तिहत्तर रन इस ग्राउंड का हाईएस्ट चेस और एक सौ सड़सठ रन यहाँ पर लोएस्ट डिफेंडेड स्कोर अब तक का रहा है। पिछले जो तीन मैच खेले गए हैं जिसको ऑस्ट्रेलिया ने तीन सौ नौ रनों से नीदरलैंड को हरा करके यहाँ पर विनिंग किया था और नीदरलैंड ने सबसे कम स्कोर इस ग्राउंड का अब तक का नब्बे रन बनाया। उसके अलावा अफगानिस्तान इंग्लैंड के बीच जो मैच हुआ था वो उनहत्तर रन से अफगानिस्तान ने इंग्लैंड को हरा करके मैच। इंडिया का जो यहाँ पर मैच हुआ था अफगानिस्तान के साथ, इंडिया ने भी आठ विकेट से यहाँ पर चेस करके मैच जीता। ओवरऑल बाकी जो चार मैच टोटल अभी दो हज़ार तेईस में खेला गया है तो साउथ अफ्रीका श्रीलंका का भी मैच फर्स्ट बैटिंग करके वहां पर साउथ अफ्रीका ने विन किया था। तो चार में से एक मैच सिर्फ इंडिया वाला जो रहा वो चेस करके विन हुआ है, बाकी सारे मैच फर्स्ट बैटिंग ही यहाँ पर विन किया गया है। अब बात कर लेते हैं दोनों टीमों के पिछले पांच मैचों के परफॉर्मेंस। तो बांग्लादेश सारे मैच हार करके दो हज़ार तेईस वर्ल्ड कप में सबसे पहले एलिमिनेट होने वाली टीम बनी। उसके अलावा अगर श्रीलंका की बात करें तो इसकी उम्मीदें अभी भी जिंदा हैं, इस मैच को जीतना होगा। उसके अलावा कुछ और सिनेरियो हैं आगे पहुंचने के लिए। आगे बढ़ते हैं और दोनों टीमों के हेड टू हेड की बात करें तो पिछले दस हेड टू हेड मैचों में फिलहाल के लिए चार मैच बांग्लादेश ने और छः मैच श्रीलंका ने विन किए हैं। पिछले तीन मैचों में बात करें तो एक मैच बांग्लादेश ने और दो मैच श्रीलंका ने जीता। वार्म अप मैच जो दो हज़ार तेईस वर्ल्ड कप से पहले का खेला गया वहां पर बांग्लादेश ने इस मैच मैच को सात विकेट से विन कर लिया था। उसके अलावा ये जो तीन मैच टोटल खेले गए जिसमें वर्ल्ड कप के वार्म अप मैच और एशिया कप का मैच खेला गया, इन मैचों में कौन कौन से कॉमन प्लेयर दोनों टीम की तरफ से रहे जिन्होंने सबसे बेस्ट परफॉर्मेंस करके दिया। पहले मैच एशिया कप वाले में चलेंगे, वहां पर बांग्लादेश ने एक सौ चौंसठ रन बनाए और नाजमुल हुसैन सेंटो ने नवासी रन, तौहीद हृदय ने बीस रन बनाए थे। मथीसा पथिराना ने चार विकेट लिया था, महेश तीक्ष्णा ने दो विकेट लिए थे। श्रीलंका एक सौ पैंसठ बना के उनतालीस ओवर में मैच जीत गई। चरित असलंका ने बासठ नॉट आउट और सदीरा समरविक्रमा ने चौवन रन बनाए थे। शकीब अल हसन को दो विकेट और एक विकेट शरीफुल इस्लाम को यहाँ पर मिला। उसके अलावा दूसरे मैच की तरफ चलते हैं, ये भी एशिया कप का मैच था और वहां पर फिलहाल के लिए श्रीलंका ने फर्स्ट बैटिंग करी, दो बनाए। सदीरा समर विक्रमा इस मैच में भी चला, तिरानवे रन बनाए इसने। कुशल मेंडिस ने पचास रन, हसन महमूद ने तीन विकेट, तस्कीन अहमद ने तीन विकेट लिए। बांग्लादेश दो सौ छत्तीस तक पहुंची थी। तौहीद हृदय ने यहाँ पर बासठ सॉरी बयासी रन बनाए और शरीफुल मोहम्मद मुस्तफिजुर रहीम ने उनतीस रन बनाए। उसके अलावा दासुन शनाका ने तीन विकेट लिए थे और मथीसा पथिराना ने तीन विकेट यहाँ पर निकाले थे। उसके अलावा जब वार्म अप मैच की तरफ चलते हैं तो वार्म अप मैच में श्रीलंका ने फर्स्ट बैटिंग करके दो सौ तिरसठ बनाए, जिसमें पातुम निशंका ने अड़सठ बनाए, धनंजय डी सिल्वा ने पचपन, मेहदी हसन को तीन विकेट और मेहदी हसन मिराज को यहाँ पर एक विकेट मिला था। बांग्लादेश दो सौ चौंसठ तक पहुंची और उसके अलावा मैच को विन कर लिया इसने। तंजीम हसन ने चौरासी रन, मेहदी हसन मिराज ने बल्लेबाजी गेंदबाजी दोनों में फिलहाल के लिए अच्छा परफॉर्मेंस करके दिखाया था, चौंसठ रन भी बनाए। लहिरू कुमारा को एक विकेट और दुलशान हेमंता को एक विकेट मिला था। अब आगे बढ़ते हैं, टीम का जो पिछला दस मैच हुआ उसमें अगर परफॉर्मेंस दोनों टीम का देखें तो बांग्लादेश ने जो पिछला दस मैच खेला उसमें से दो मैच विन किए, दो सौ आठ का एवरेज स्कोर, दो सौ चौंसठ का हाईएस्ट, एक सौ बयालीस का लोएस्ट स्कोर। जबकि श्रीलंका ने जो दस मैच खेले उसमें से दो मैच इसने भी विन किए हैं, दो सौ बीस का एवरेज स्कोर, दो सौ तीन सौ चौंतीस का हाईएस्ट और उसके अलावा पचास का लोएस्ट स्कोर यहाँ पर नजर आता है श्रीलंका की टीम का। साथ ही साथ बात करें तो दोनों टीमों की जो स्क्वाड है वो स्क्वाड आप यहाँ पर देख सकते हैं। ऑलराउंडर्स की भरमार आपको श्रीलंका के बैटिंग लाइनअप में मिलेगी, बॉलिंग लाइनअप में। और ये फिलहाल के लिए आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कुशल मेंडिस आपको कैप्टनसी करते नजर आएंगे, दासुन शनाका खेलेंगे नहीं, ये चूंकि वर्ल्ड कप से बाहर हो चुके हैं। उसके अलावा ये आप यहाँ पर फिलहाल के लिए बांग्लादेश की स्क्वाड देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं। आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं कौन कौन से इंपॉर्टेंट प्लेयर्स होने वाले हैं जी एल, एस एल और हेड टू हेड टीम के लिए, जिन्हें हम कैप्टन वाइस कैप्टन भी कर सकते हैं। तो दिलशान मधुशंका एक बेहतरीन प्लेयर होगा, चूंकि दिल्ली के पिच पर फास्ट बॉलर के लिए अच्छा है, तो यहाँ पर इसको कैप्टन भी कर सकते हो, बढ़िया परफॉर्मेंस करेंगे। और मेहदी हसन मिराज को वाइस कैप्टन कर सकते हैं, कुशल मेंडिस को भी टीम में करना है, कुशल मेंडिस भी कैप्टन के लिए बेस्ट परफॉर्म यहाँ पर ऑप्शन होंगे आपके पास। सदीरा समरविचा कर्मा को भी आप वाइस कैप्टन कर सकते हो, ये भी बेहतरीन होंगे। पातुम निशंका को कैप्टन कर सकते हैं। ये जो पांच प्लेयर हैं ये तीनों तरह के लीग में आपको जरूर रखने चाहिए और साथ ही साथ कैप्टन वाइस कैप्टन इनमें से आप कर सकते हो। टॉप फाइव बैट्समैन की बात करें तो सदीरा समर विक्रमा सात मैच में तीन सौ इकतीस रन, पातुम निशंका ने सात मैच में दो सौ नवासी रन, कुशल मेंडिस ने सात मैच में दो सौ उनहत्तर रन, लिटन दास ने दो सात मैच में दो सौ पच्चीस और एक सौ बहत्तर रन छः मैच में चरित श्रीलंका ने बनाए हैं। साथ ही साथ बॉलिंग की बात करें तो टॉप फाइव बॉलर्स की बात कर लेते हैं। बॉलिंग में दिलशान मधुशंका ने सात मैच में अठारह विकेट लिए, मेहदी हसन मिराज ने सात मैच में नौ विकेट, कासुन रंजीता ने पाँच मैच में आठ विकेट, उसके अलावा शरीफुल इस्लाम ने सात मैच में आठ विकेट और साकिब अल हसन ने छः मैच में सात विकेट लिए। ये टॉप फाइव बॉलर रहे जिन्होंने अच्छा परफॉर्मेंस किया। विकेट कीपर के तौर पर आपको तीनों विकेट कीपर आप चाहो तो रख सकते हो, वैसे ये दो विकेट कीपर ज़्यादा बेहतर होंगे। कुशल मेंडिस को भी आप ट्राई कर सकते हैं। साथ ही साथ बल्लेबाजी में पातुम निशंका बहुत ज़बरदस्त फॉर्म में, पिछले मैच में इंडिया के खिलाफ नहीं चले थे, वो इंडिया के खिलाफ मैच था, ये बांग्लादेश है तो जरूर यहाँ पर चलेंगे। कुशल परेरा भी अच्छे फॉर्म में है। उसके अलावा तौहीद हृदय कुछ मैच में चले, कुछ मैच में फ्लॉप हुए, रिस्की प्लेयर होगा, उससे अच्छा सेंटो को आप टीम में कर सकते हो। मेहदी हसन मिराज ऑलराउंडर के तौर पर ये तीनों थोड़ा सा बेहतर मुझे लगता है होने वाले, लेकिन दुनित वेलालेक थोड़ा सा रिस्की प्लेयर होंगे, बाकी इन दोनों को आपको टीम में करना है। शाकिब अल हसन को भी आप टीम में ट्राई कर सकते हो। दिलशान मधुशंका आप बॉलिंग में बहुत ज़बरदस्त फॉर्म में चल रहे हैं, भारत के खिलाफ पाँच विकेट बंदे ने निकाल लिए थे।
उसके अलावा दुष्मंता चमीरा भी ठीक ठाक आपको नजर आएंगे, अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं। हसन महमूद को आप टीम में ट्राई कर सकते हो। उसके अलावा शरीफुल इस्लाम का भी फॉर्म लगभग ठीक ठाक देखने को मिला है। बाकी इस मैच की जो हेड टू हेड की टीम है वो मैं आपको यहाँ प्रोवाइड कर देता हूँ। तो इस हेड टू हेड की टीम को आपको अपनी टीम में लगाना है और साथ ही साथ टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कीजिए। जब टॉस होगा उस समय करंट pitch report और बाकी इन्फॉर्मेशन आपको टेलीग्राम पर मिलेगा। जीएलएसएल की टीम भी आपको टेलीग्राम चैनल पर प्रोवाइड करेंगे, उसके लिए टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए आप लोग। साथ ही साथ यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को जरूर लाइक कीजिए। Thank you.